Hello my dear friends, welcome to our YouTube channel learn services. This is Gunjan Gupta और मैं आपको Current Affairs की सारी जानकारियाँ दूंगी। उसके पहले आपको चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन करें ताकि आपको वहाँ से पीडीएफ मिल सके। तो आज हम 5 एंड 6 फरवरी के Current Affairs को हम डिस्कस करेंगे। सबसे फर्स्ट है, फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अमेजॉन के नए सीईओ कौन बने हैं? आपके पास ऑप्शन हैं एंडी जैसी, एलोन मस्क, देव कैलहन और मेलविन जॉन्स। इसमें से आपको बताना है कौन अमेजॉन के नए सीईओ बने हैं। तो अभी अमेजॉन के नए सीईओ बने हैं एंडी जैसी। एंडी जैसी इसके पहले जॉस बेजो, जेफ बेजोस थे एमडी, इसके सीईओ, अमेजन के सीईओ पहले कौन थे? जेफ बेजोस, और अभी कौन बने हैं? एंडी जैसी। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number A. Second question है हमारा, भारत सरकार और किसने मिलके टीचिंग लर्निंग को मजबूत बनाने के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर पर हस्ताक्षर किया है? आपको बताना है भारत सरकार और किसने मिलके। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, World Bank, Reserve Bank, FDI, FDI या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड बैंक और सरकार ने टीचिंग लर्निंग को मजबूत बनाने के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का हस्ताक्षर किया है। तो हम इसमें आ गया है, अब वर्ल्ड बैंक का नाम आ गया है और भारत सरकार का नाम आ गया है। तो इसके बारे में हम और थोड़ी डिटेल्स जान लेते हैं कि इसमें किया क्या जाएगा। इसके अंदर 6 भारतीय राज्यों की स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और शासन में सुधार लाया जाएगा। 6 राज्य, वो 6 राज्य कौन-कौन से हैं आपको याद रखने हैं। 6 राज्य कौन-कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान। ठीक है, ये 6 प्रदेश हैं, इनके स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता और शासन में सुधार लाया जाएगा। इसमें आया हमारा आंसर वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक के भी बारे में हमें जानना ज़रूरी है कि वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक सबसे पहले इसका फाउंडर, ये फाउंड कब हुआ था, मीन्स इसका एस्टेब्लिशमेंट, इसका संस्था स्थापना कब हुई थी? 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। इसमें प्रिंसिपल जो हैं ये कौन है? इसमें प्रेसिडेंट, इसमें इसके प्रेसिडेंट है डेविस मालपास, प्रेसिडेंट डेविस मालपास है। और हार्ड वर्कर जो है ये हेड, हेड क्वार्टर, इसका हेड क्वार्टर है वह कहाँ पर है? इसमें बहुत सारे हेड, इसके हेड क्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में, जो कि कहाँ पर है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है। ठीक है, तो वो आपको आपको इसका हेड क्वार्टर, प्रेसिडेंट और एस्टेब्लिशमेंट ईयर याद रखना है। तो एस्टेब्लिशमेंट ईयर क्या है? 1944, ठीक है। और प्रेसिडेंट है डेविड मालपास और हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी। और इसमें कितने राज्य थे? पूरे के पूरे छः राज्य थे। उन छः राज्यों के नाम भी आपको याद रखने हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, उन छः राज्यों को, उन छः राज्यों के बारे में पूछ लिया जाएगा कि किस किस राज्य के टीचिंग लर्निंग मजबूत बनाने की अमेरिकी डॉलर का हस्ताक्षर किया था वर्ल्ड बैंक ने, ठीक है। तो आपको वो छह राज्य पता होने चाहिए, तो आपको ये चीज़ याद रखनी है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, अभी किसने नए तटीय अनुसंधान वाहन सागर अन्वेषिका, सागर अन्वेषिका एक वाहन का नाम है, को चेन्नई बंदरगाह पर राष्ट्र को समर्पित किया है। मतलब सागर अन्वेषिका एक वाहन है, उसको राष्ट्र को समर्पित किया है और किसने किया है हमें ये बताना है। तो आपके पास ऑप्शन है ministry of science and technology, DRDO, Indian space of Indian space research organisation या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ministry of science and technology. Means ministry of science and technology ने नए तटीय अनुसंधान वाहन, क्या वाहन का नाम क्या है? सागर अन्वेषिका। सागर अन्वेषिका को चेन्नई बंदरगाह पर राष्ट्र को समर्पित किया है। अब इसके अंदर आ गया है हमारा ministry of science and technology, तो हम इसके बारे में जान लेते हैं कि ये है क्या। Ministry of science technology India की है, इंडिया कंपनी है। ये क्या होती, इसमें इसके फाउंडेड, इस ये कब फाउंड हुआ था, मीन्स इसकी स्थापना कब हुई थी? मई में हुई थी 1971 में। हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली में। Ministry of science and technology का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और इसमें मिनिस्टर जो हैं, इसके मिनिस्टर जो हैं, ministry of science and technology के जो मिनिस्टर हैं वो हैं हर्षवर्धन, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं Y S Chaudhary, Y S Chaudhary, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, किससे related, ministry of science and technology से रिलेटेड। और कहाँ पर, कहाँ ये इसका सागर का वा, वाहन का नाम भी याद रखना है, सागर अन्वेषिका, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, अभी किसने गुजरात के गुजरात के अहमदाबाद शहर में नए चार लेन वाले थलतेज सिलाज रंधादरा रेलवे ओवरब्रिज का उद्घाटन किया है? आपको याद रखना, चार लेन वाले ओवरब्रिज का उद्घाटन किया है। किसने किया है वही बताना है। आपके ऑप्शंस हैं नरेंद्र मोदी, राम राजनाथ कोविंद, यहाँ लिखा गया रामनाथ कोविंद है, अमित शाह और फिर है निर्मला सीतारमन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमित शाह। अमित शाह कौन है? हमारे होम मिनिस्टर हैं। होम मिनिस्टर अमित शाह ने इसका उद्घाटन किया है, इस ओवरब्रिज का उद्घाटन किया है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और फाउंडेड कब हुआ था? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में। मीन्स जो ये थ, ये ये कब बने थे? मीन्स ये जो हमारे जो अमित शाह हैं ये कब बने थे होम मिनिस्टर, इनके बारे में है, ये फाउंडेड कब हुए थे? राजस्थान, राजधानी है गांधीनगर, गुजरात। अच्छा हाँ, यहाँ पे गुजरात की बात भी आ गई है, ठीक है, तो गुजरात की बात आ गई है यहाँ पे, गुजरात के अहमदाबाद शहर में की गई है चार लेन का उद्घाटन। तो हम गुजरात के बारे में भी जान लेते हैं। गुजरात के, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर और मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी और राज्यपाल का नाम याद रखना है देवव्रत। मैंने बताया है आपको कि जब भी राज्य का नाम आएगा आपको तीनों चीज़ें याद रखनी है, राजस्थान, राज, राजधानी, मुख्यमंत्री और राज्यपाल। आपको तीन चीज़ें याद रखनी है हर राज्य से, ठीक है। मैं जब भी राज्य का, किसी भी राज्य का नाम आएगा मैं आपको ये तीनों चीज़ें हमेशा याद करवाऊंगी और आपको मेरे साथ इनको रिवाइज भी करना है। तो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, अभी दिल्ली में किसने ट्राइफेड द्वारा आयोजित एक राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव का अनाद, जिस महोत्सव का नाम क्या है, अनादि महोत्सव का उद्घाटन किया है? किसने अनादि महोत्सव का उद्घाटन किया है? आपके ऑप्शन से रामनाथ कोविंद, एम वेंकैया नायडू और हमें अमित शाह। इसमें अमित शाह आएगा और एक इनमें से कोई नहीं। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा M Venkaiah Naidu. Means in Delhi में एम वेंकैया नायडू ने ट्राइफेड द्वारा आयोजित एक राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव, उस महोत्सव का नाम क्या है, अनादि महोत्सव, उसका उद्घाटन किया है एम वेंकैया नायडू। एम वेंकैया नायडू कौन है? हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। और हमेशा किसी भी अगर आप मिनिस्ट्री का नाम लेते हो तो उसके आगे आप उनका मिनिस्ट्री लगा दिया करो, ताकि उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू हो गया, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण हो गया, ऐसे, ठीक है। इसके अंदर क्या किया जाएगा, इस ये जो महोत्सव है इसके अंदर आदिवासी संस्कृत, संस्कृत शिल्प, भोजन और वाणिज्य के आत्मा का उत्सव है। इसमें इस, इस महोत्सव में सब चीज़ मतलब संस्कृति भी देखी जाएगी, शिल्प देखा जाएगा, भोजन और वाणिज्य, इन सबके आत्मा का उत्सव है। और ये एक सफल वार्षिक पहल है, मतलब हर वर्ष ये होता है, जिसे 2017 में शुरू किया गया था। इसको 2017 में शुरू किया गया था अनादि महोत्सव को, और अभी तक चलता आ रहा है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी कहाँ में, कहाँ की मेट्रो ने अपने ट्रेन के डब्बों को साफ करने के लिए पराबैंगनी किरणें, मतलब पराबैंगनी किरणें मतलब यूवी रेज का उपयोग किया है? आपके ऑप्शन से लखनऊ, मुंबई, दिल्ली और कोलकाता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लखनऊ। लखनऊ मीन्स हमारी लखनऊ जो है वो किसकी राजधानी है? उत्तर प्रदेश की। तो हम अब उत्तर प्रदेश के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उत्तर प्रदेश की के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। राज्यपाल मीन्स वहाँ के गवर्नर जो हैं वो है आनंदीबेन पटेल। और वहाँ का पुष्प है वो कौन सा पुष्प है मैंने आपको बताया है, जब भी उत्तर प्रदेश का नाम आएगा आपको उसके सारी चीज़ें रिवाइज करनी है जो जो मैं बता चुकी हूँ। तो पुष्प है वहाँ का पलाश, राष्ट्रीय राजकीय पुष्प, और राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। और देश की पहली ट्रेन ये बनी है, जो हमारे लखनऊ में जो ट्रेन ये बनी हुई है जो पराबैंगनी किरणों से अपने डिब्बों को साफ करवाएगी, तो ये पहली देश की ट्रेन मेट्रो ट्रेन बनी है। इसने न्यूयॉर्क की ट्रेन की प्रणाली का प्रणाली से लिया है, मतलब वहाँ वहाँ से ये प्रेरणा लिया है, न्यूयॉर्क की मेट्रो ट्रेन से प्रेरणा लिया है इसने। अभी कौन से राज्य में पहला जेंडर पार्क खोलने की तैयारी चल रही है? अभी किसी राज्य में जेंडर पार्क खोलने की तैयारी चल रही है, वो आपको राज्य बताना है। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केरल। केरल राज्य में पहला जेंडर पार्क खोलने की तैयारी चल रही है। अब केरल का नाम आ गया है तो हम केरल के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। केरल, केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। यहाँ के सीएम जो है मीन्स चीफ मिनिस्टर जो है वो पिनरई विजयन है। राज्यपाल गवर्नर, गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और केरल में शांत घाटी आपको याद रखनी, केरल के अंदर शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। दो चीज़ें आपको केरल से और भी याद करनी है, तीन चीज़ें तो राज्य से याद ही करनी है। केरल में शांत घाटी और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य भी है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी अभिवादन नामक एक संगीत कार्यक्रम आयोजित कहाँ किया जाएगा? अभिवादन नामक एक संगीत कार्यक्रम है वो आयोजित किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है पुणे, इंदौर, ग्वालियर और छत्तीसगढ़। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पुणे। अब यहाँ पे पुणे का नाम आ गया है तो पुणे किस किस राज्य से रिलेटेड है? महाराष्ट्र। तो हम यहाँ पे महाराष्ट्र की बात करेंगे। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री है उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र के गवर्नर है भगत सिंह केसरी। ठीक है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, अभी भारत में, भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यारण्य एक स्टार्ट हुआ है, युद्ध अभ्यारण्य नामक सैन्य अभ्यास स्टार्ट हुआ है, वो कहाँ आयोजित किया जाएगा? सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित किया जाएगा? अभी आयोजित हुआ नहीं, आयोजित किए जाने की घोषणा की है, कहाँ आयोजित किया जाएगा ये बताया है। तो आपके पास ऑप्शन है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गोवा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजस्थान। मीन्स भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यारण्य नामक सैन्य अभ्यास राजस्थान में आयोजित किया जाएगा। राजस्थान में आयोजित किया जाएगा तो राजस्थान का यहाँ पे नाम आ गया है, तो हम राजस्थान के बारे में और डिटेल्स जानेंगे। राजस्थान, राजस्थान की राजधानी है हमारी जयपुर।
राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राजस्थान के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। और ये जो ये जो ये जो युद्ध अभ्यारण्य है, ये सोलवा सोलवा एडिशन है। इस अभ्यारण्य का सोलवा एडिशन है जो कि 8 फरवरी और 21 फरवरी के बीच चलेगा। 8 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है और 20 फरवरी तक चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के शीर्ष सेलिब्रिटी एंडोर्स्ड कौन बने हैं, ठीक है। आपको बताना है शीर्ष सेलिब्रिटी कौन है अभी के। तो आपके पास ऑप्शन है अक्षय कुमार, शाहरुख खान, विराट कोहली एंड ऋतिक रोशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा विराट कोहली। मतलब अभी जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के शीर्ष सेलिब्रिटी विराट कोहली बने हैं। विराट कोहली के बारे में आपको तो सबको पता ही है, भारतीय कप्तान है ये, लगातार चौथी बार चौथी बार ये शीर्ष पे रहे हैं, मतलब चार बार से यही शीर्ष शीर्ष पे रहते आ रहे हैं। इनकी जो मनी की वैल्यू है, इनके इनके इनकी वैल्यू क्या है, इनके पास वैल्यू है 237.7 million US dollar. US dollar में है इनका 237.7 है और अक्षय कुमार का है 118.9 मिलियन। तो अक्षय कुमार हो जाएंगे हमारे दूसरे नंबर पे, ठीक है। और आपको याद रखना है जो विराट कोहली है लगातार चौथे चार बार बन चुके हैं, ठीक है। और अक्षय कुमार जो है वो है सेकंड नंबर के सेलिब्रिटी। शीर्ष का और सेकंड का याद रखना है आपको। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी चौरा चौरी शताब्दी समारोह का उद्घाटन किसने किया है? चौरा चौरी चौरा चौरी शताब्दी समारोह हुआ है, उसका उद्घाटन किसने किया है? रामनाथ कोविंद, निर्मला सीतारमण, एम वेंकैया नायडू या नरेंद्र मोदी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। और आपको पता है चौरी चौरा कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। तो हम उत्तर प्रदेश के बारे में भी इसके अंदर जानेंगे। तो नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी आपको उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में किया गया है और नरेंद्र मोदी ने किया है उत्तर प्रदेश यहाँ। और डाक टिकट भी एक जारी किया है इस समय पे, इस समारोह में एक डाक टिकट भी जारी किया है। मुख्यमंत्री, अब उत्तर प्रदेश की बात आ गई है तो उत्तर प्रदेश के बारे में हम जानेंगे। मुख्यमंत्री हैं वहाँ के योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल और आपको पता ही उत्तर प्रदेश का राजधानी कहाँ है? लखनऊ। मुख्यमंत्री इस इन, ये दोनों लोग जो हमारे जो मुख्यमंत्री हैं और जो राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और योगी आदित्यनाथ, दोनों इस समारोह में शामिल थे, ठीक है। अब पुष्प, पुष्प है पलास, पशु है बारहसिंगा और वृक्ष है अशोक का वृक्ष। राष्ट्रीय वृक्ष क्या है यूपी का? अशोक का वृक्ष। आपको ये सारी चीज़ें भी याद रखनी है और जो रिलेटेड मैं बता रही हूँ वो भी चीज़ें याद रखनी है। जैसे चौरा चौरी शताब्दी समारोह कहाँ कहाँ हुआ है? उत्तर प्रदेश में हुआ है। किसने किया है? नरेंद्र मोदी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस शहर की लेखिका पॉल पौलोमी पौलोमी भाविनी पौलोमी भाविनी शुक्ला, इनका नाम याद रखना। पौलोनी पौलोमी भाविनी शुक्ला को फॉक्स द्वारा जारी, फोर्ब्स फोर्ब्स द्वारा जारी भारत की थर्टी अंडर अंडर थर्टी मतलब तीस पे तीस स्थान मतलब अंडर थर्टी में इनका स्थान मिला है। तो ये पूछा है कि ये किस शहर की हैं, ये लेखिका जो हैं ये किस शहर की हैं। इनको अंडर थर्टी, फोर्ब्स में अंडर थर्टी का स्थान मिलना बहुत बड़ी बात होती है, तो इनको अंडर थर्टी में स्थान मिला है। तो आपके ऑप्शन हैं यहाँ पे किस शहर की आपको ये बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है पुणे, लखनऊ, कोलकाता, वेस्ट बंगाल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा लखनऊ। मीन्स फिर से उत्तर प्रदेश की बात आ गई, तो फिर से हम सारी चीज़ें फिर से रिवाइज करेंगे। लखनऊ के लखनऊ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, पुष्प पलास, पशु बारहसिंगा और वृक्ष क्या है, अशोक का वृक्ष यहाँ का राजकीय वृक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, अभी किस राज्य ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है? हमारे मिशन का नाम क्या है? हर घर पानी हर घर सफाई। ये एक राज्य का मिशन है। ये ये कहाँ पे लॉन्च किया गया है, किस राज्य में लॉन्च किया गया है, आपको ये बताना है। आपके पास ऑप्शन है पंजाब सरकार ने किया है, हरियाणा सरकार ने किया है, गुजरात सरकार ने किया है या केरल सरकार ने किया है। तो इसका करेक्ट आंसर है पंजाब सरकार ने। अभी पंजाब सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है। अब यहाँ पंजाब की बात आ गई है तो हम पंजाब के बारे में और डिटेल्स लेंगे। यहाँ पे पंजाब, पंजाब की राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़। और यहाँ पे दो हज़ार, दो हज़ार बाईस तक कितने, मतलब सारे ग्रामीण, मतलब हंड्रेड परसेंट पाइप की पूर्ति का लक्ष्य किया गया है। मतलब दो हज़ार अभी इक्कीस चल रहा है, दो हज़ार बाईस तक हंड्रेड परसेंट पाइप जल पूर्ति हो का लक्ष्य किया गया है, मतलब अभी निर्धारित किया गया है। अब वो कंप्लीट होगा नहीं होगा ये उनके ऊपर है। कुल एक सौ पचपन गाँव, एक सौ पचपन गाँव में छः लाख निवासियों को लाभ मिलेगा। इससे कितने लोगों को लाभ मिलेगा? गांव कितने हैं? एक सौ पचपन गांव हैं और छः लाख निवासियों को यहाँ से लाभ मिलेगा। तो आपको ये भी याद रखना है। और दो हज़ार बाईस तक हंड्रेड परसेंट नल की व्यवस्था हो जाएगी हर घर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी अभी 2020 लोकतंत्र लोकतंत्र सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान रहा है? आपको बताना है भारत का स्थान कौन सा है लोकतंत्र सूचकांक में।
हमारे ऑप्शन है पंद्रहवां स्थान, पच्चीसवां स्थान, तिरपनवां स्थान या फिर पचासवां स्थान। तो इसका करेक्ट आंसर है तिरपनवां स्थान। अभी भारत का तिरपनवां स्थान है। अब इसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। तिरपनवें स्थान पे हमारा है भारत, लेकिन ये जान लीजिए कि पड़ोसी राज्यों से क्या है, ये पड़ोसी जो हमारे देश हैं वो उनसे क्या है, ये ऊपर है, सब ऊपर है। इसका अंक कितना है, सिक्स सिक्स पॉइंट नाइन अंक मिले हैं। ठीक है, सिक्स पॉइंट नाइन अंक पहले थे, मीन्स 2019 में इसको दो, 2019 में सिक्स पॉइंट नाइन अंक मिले थे, जो घटकर कितना हो गया है, सिक्स पॉइंट सिक्स वन अंक रह गए हैं। ठीक है, तो आपको ये भी याद रखना है कि अंक कितने मिले, पहले कितने मिले थे और अब घट के कितने हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस कंपनी ने हेनरी मोनिज हेनरी मोनिज को अपना पहला मुख्य अनुपालक अधिकारी नियुक्त किया? आपको कंपनी का नाम बताना है जिसने हेनरी मोनिज, इनका नाम भी याद रखना है, हेनरी मोनिज को अपना पहला मुख्य अनुपालन अधिकारी नियुक्त किया है। तो आपके पास ऑप्शन है Facebook Inc, Twitter Inc, Google Inc या माइक्रोसॉफ्ट इंक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन, करेक्ट आंसर हो जाएगा फेसबुक इंक। फेसबुक इंक की कंपनी ने हेनरी मोनिज को अपना मुख्य अनुपालन अधिकारी नियुक्त किया है। फेसबुक इंक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फेसबुक इंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस अमेरिका, अभी किस, किसने अमेरिका से कार्बन न्यूट्रल ऑयल की दुनिया की पहली खेप मंगाई है? अभी एक कंपनी है जिसने अमेरिका से भारत न्यूट्रल ऑयल की पहली खेप, मतलब पहली बार वो मंगा रहा है, वो कौन सी कंपनी है? आपके पास ऑप्शन है टाटा, महिंद्रा, गोदरेज या रिलायंस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा रिलायंस। और इसने दावा किया है कि 2035 तक ज़ीरो कार्बन कंपनी का लक्ष्य बनाया है इसके अंदर। ठीक है, तो ये हमारे आज के क्वेश्चन से सिक्सटीन क्वेश्चन। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए पूछूंगी जिसका आपको आंसर कहाँ लिखना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। और ये सारे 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 जो क्वेश्चन है आप याद रखिए, क्योंकि इसका इस मैं होमवर्क आपके लिए एक होमवर्क भी लेके आई हूँ, क्वेश्चन फॉर यू आपके लिए। तो आपको यहाँ बताना है किस राज्य ने एकलव्य आदर्श आदिवासी विद्यालयों के बेहतर प्रबंधक के लिए घोषणा की है। आपको उस राज्य का नाम बताना है जिसने एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों को बेहतर बनाने के लिए प्रबंधक की घोषणा की है। ठीक है, और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख, लिखना है। आप इससे यहाँ पे आपको यहाँ पे इसका आंसर नहीं मिलेगा क्योंकि आपको इसको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और आपको एक चीज़ याद रखनी है कि रोज़ मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगी और वो क्वेश्चन हमारे पिछले वीडियो में डिस्कस किए गए होंगे, ठीक है। तो आपको इसीलिए वीडियो को ध्यान से देखना है, हर एक चीज़ें लिख, अगर लिख सकते हैं तो आप रोज़ रोज़ लिखिए, लेकिन रोज़ रोज़ वीडियो को सीरियल वाइज देखिए ताकि आपको चीज़ें याद रहें। और जो मैं फैक्ट बताती हूँ जिससे रिलेटेड, जैसे राज्य से रिलेटेड, देश से रिलेटेड चीज़ें बताती हूँ, वो चीज़ें आपको याद रखनी है क्योंकि उस पर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं घुमा के, ठीक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। Thank you friends.